Hello guys, welcome, कैसे हैं बचे, बात करें आर कि last class में हमने आपको geometric progression बताया था, introduction बताया थे कि geometric progression है क्या, और 7-7 Dr. B.N. गुपता वाले बुक से practical problem भी बताया थे, one था question और इसके अंदर में आपके 3-4 question दिये थे, मैंने 5 तक solve किया था, 5-6 question था, और आज के class में 6 बताऊंगा, 7 बताऊंगा, और दूसरा नंबर question, तीसरा question, चौथा question, पाच्मा question solve करने वाला हो, और लग रहा है कि हमारा विडियो सपोर्टिव है, help हो रहा है students का लोग पढ़ सकते हैं, जिनको commerce वाले को math तप लग रहा है, उनके लिए आसान बना सकते हैं त्यार share करना बनता है, ज्यादा से ज्यादा print तक share कीजिए, चलते हैं practical problem नंबर 6 के तरफ में, ध्यान दीजिए, 5 तक 1 का 5 तक हमने last class बता दिया था, और 6 नंबर में आज चलते हैं, देखिए, 6 नंबर question में यह कह रहा था, कि आपका 20th term find out करना था, 1st term A2 था, 2nd term 0.2 था, 3rd term 0.02 था, 4th term 0.002 था, और आपको 24 निकालना था, फर्मूला यहा था, TN बराबर A, R, N-1, यहाँ फर्मूला था, के लिएर, TN यहाँ पे, T20 का value, बराबर A का value 2, R का value, R का value find out करेंगे, R बराबर 0.2 by 2, यहाँ से cut जाएगा, 0 हो जाएगा, 1 by 10 आ जाएगा, R का value, ठीक है, तो यहाँ पे, 1 by 10, और इसका power हो जाएगा, 19, N-1 है, 19 हो जाएगा, और यहाँ आपका answer में दियाओगा, मतलब T20 का value जुआ जाएगा, 2 into 1 by 10 का power, 19, और इसको expand कर दीजिए, जैसे 2 into 1 by 10, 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 19 टाइम तक हम चले जाएगा, ठीक है, ऐसे आपकी answer में यही दिया हुआ, clear, और यहाँ आपका practical problem number 6 complete हो गया, चल यह practical problem number 7 में चलते हैं, हाँ बच्चे, 7 number में चलते हैं, ध्यान दिजिएगा, कह रहा था question, कि 1 है, 1 by A था, 1 by A स्कॉाइर था, 1 by A क्यू था, और 8 टर्म find dot करना था, क्या find dot करना था, सर 8 टर्म find dot करना था, तो यहाँ पे A का value first term एक आ गया है, ठीक है, दिया हुआ है, R का value निकालेंगे, तो 1 by A divided by 1, इसका value आ जाएगा, हम लोग का 1 बटा A आ जाएगा, clear, अब TN का formula A, R, N-1 होता है, हमने 1 लिखा first term, 1 by A, R का value 1 by A था, और N-1, अब यहाँ पे 1 से 1 multiple हो जाएगा, तो 1 value, और A power आपका नीचे भी जाएगा, तो N-1, और value हम लोग का यह आ जाएगा, clear, practical problem number 7 complete हो गया, 1 का 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, सारा complete कर दिये, बताएँ, चले चलते practical problem number अब 2 के तरफ, हाँ बचे, यहाँ देखे practical problem number 2 में कह रहा था, first term GP बराबर 5, common ratio दिया वा था, minus 2, और आपको 6 term find out करना है, तो यहाँ पे A बराबर 5, R बराबर, minus 2, और आपको निकालना है T6, number of term, 6 term निकालना है, फर्मूला लिखेंगे, TN बराबर, A, R, N, minus 1, यह फर्मूला होता है, एक जगह पे हमारा यहाँ पे पहले हम T6 का value निकाल रहे हैं, तो एक जगह पे आपका 5, R के जगह पे आपका minus 2, और इसका power हो जाएगा, यहाँ पे 5, clear, solve करेंगे, 5 into, minus 2, into minus 2, into minus 2, into minus 2, 5 बार है, अब multiple कर देंगे, 160, minus 160, आप कहा जाएगा, और यह आपका practical problem number 2, solve हो गया, चलिए practical problem number 3 में चलते हैं, ध्यान दीजिए, हाँ बचे, practical problem number 3 में चलते हैं, समझेगा, देखे, बना इसलिए दियार और समझाते जा रहा हूं, ताकि आप एक कम समय में ज़्यादा question को touch कर दो, ऐसे वीडियो बहुत लंबा हो जाता है, इसलिए, देखे, कर रहा था, 4th term of GP is 40, 4th term GP का कितना है, 40 है, and 10th term is 2560, और 10th term 2560 दिया हुआ, और कह रहा है कि आपको की 7th term निकाल करके दिखा कि 7th term क्या होगा, अब देखे, TN का formula यहाँ पे है, ARN-1, TN का formula है, ARN-1, दिक है, तो यहाँ पे, 1st, पैसे दिया कि 4th term का value 40 है, तो T4 बराबर ARQ होगा ने यार, N-1 है तो यहाँ पे, तो हम लोग का ARQ का value, ARQ का value यहाँ पे, देखेगा, ARQ का value हम लोग का यहाँ पे 40 है, दिया हुआ, कि लिए आपका 1st equation हो गया, दूसरा, T10 का value, यहाँ पे, AR9 हो जागा, N-1 है, 10 में से जागा, तो 9 होगा न, तो यहाँ पे 2560 दिया हुआ है, बराबर AR9, यहाँ आपका 2nd equation, 1st equation यहाँ हो गया, और 2nd equation आपका यहाँ हो गया, के लिएर, अब उसके बाद, हम लोग डिवाइड करें, और इसी तरीके से निकालते हैं न, तो AR9 by ARQ बराबर 2560, AR9 का value, और AR3 का value 40 था, तो हम लोग का आगया यहाँ पे, आदेखिए, 9 में से 3 जाएगा, तो यहाँ 6 आजएगा, A से A कट जाएगा, तो यहाँ पे R6 का value 64 आगया, अब R6 बराबर 2 का पावर अगर 6 करेंगे, तो हम लोग का वही आएगा न, 64, तो R का value हम लोग का बराबर 2, क्लियर, R का value यहाँ पे क्या आगया हमारा, तू आगया, अब आपके question में ध्यान दिजिए, यहाँ पे हम लोग क्या क्या क्ये कि putting the value of R in first equation, समझे, देखे क्या क्ये, putting the value of R in first equation, A, R का value 2 आया, और power Q था, first equation यह बराबर 40, तो हम लोग का A का value आग A का value हम लोग का कितना आगया, 5 आगया, A का value हम लोग का 5 आगया, जब हम लोग ने R का value put क्या first equation में तो, अब उसके बाद हम लोग का 7th term बोल रहा था 7th term बोला था, तो 7th T7 बराबर, A, R का power 6 हो जाएगा, अब T7 बराबर, यहाँ पे A का value 5 निकाले है, R का value 2 आया है, multiple कर देंगे 5 into 2, 6 टाइम, तो हम लोग का answer आजाएगा 3, 2, 0, 320, 320, और यहाँ आपका practical problem number 3 पूरी तरीके से complete हो गया, चलिए practical problem number 4 को बताते हैं, 4 समझाते हैं, हाँ बचे, यहाँ देखे, practical problem number 4 का रहा था, find GP, which 4th term is 3, and 7th term is 8 by 9, clear? अब यहाँ पे आपका लेट, A, देखे, हम लोग ने माना किया चिका, आपका first term नहीं दिया हुआ है, second term नहीं दिया, तो हम ने लेट किया, A first term, second term AR, third term AR square, आप fourth term ARQ, ऐसे करते करते हो इंध term तक जाएगा, clear? तो यहाँ पे T4 का value दिया हुआ, तो T4 बराबर क्या हो जागा, AR3 होगा, N-1, AR3, बराबर 3, first equation हो गया, दूसरा, T7 का value दिया हुआ था, 8 by 9, तो AR6 बराबर 8 by 9 value हो गया, और यहाँ पे first equation आपका हो गया, यह second equation हो गया, अब हम लोग यहाँ पे second equation से first equation को divide करेंगा, तो AR6 और AR3, A से कट गया, R6 में से R3 माइनस होगा, तो R का value 3 बज जाएगा, तो R3 का value यहाँ पे 8 by 27 आजएगा, 8 by 27, 93 जा 27, अब RQ बराबर 2 बटा 3 का power Q हम लिख सकते हैं, तो R का value हम लोग आगया, 2 by 3, R का value क्या आगया, 2 by 3 आगया, अब का रहे थे कि putting the value of R in first term, तो जब हम R का value first term में put कियें, first term हमारा यहाँ था AR का power Q, तो put कियें, तो यहाँ पे value आगया A का 81 by 8, 81 by 8 value आगया, clear, अब आगे, 81 by 8 put कियें, तो हम लोग का A बराबर 81 by 8 आगया, अब यहाँ पे आपका 81 by 8 first term, फिर 81 by 8 का input multiple 2 by 3 second term, यह first term हो गया, यह second term हो गया, यह third term हो गया, इस तरीके से आपका equation जा सकते हैं, जैसे देखें समझेगा, यह आपका second term, first term, second term, third term हो जाएगा, बात करेंगे, यहाँ आपका fourth term हो जाएगा, तो ऐसे आपका equation बढ़ते चलेगा, 81 by 8 first term, 81 by 8 into 2 by 3 second term, 1 by 8, 2 by 3 square, third term, फिर power 3 हो गया, third term, fourth term, तो इस तरीके से continue बढ़ते चलेगा, और यहाँ आपका, हम लोगा AP मतलब निकाल गया value, आपका equation का, तो यहाँ आपका practical problem number 4 complete हो गया, चले 5 नंबर में चलते हैं, ध्यान दीजे, practical problem number 5 में देखेगा, ध्यान दीजे, का रहा था find the value of GP, जो metric position का मतलब क्या value था, क्या first term, second term, third term, एक मतलब proper series को बताना है, और का रहा था कि fourth term is 1 by 18, and seventh term is 1 by minus 486, question था, और का रहा था कि आप दस्मा term निकल की दिखाए कि दस्मा term में क्या आएगा, तो हम लोग लेट कियें कि first term A होगा, second term AR, third term AR square, fourth term AR cube, के लिएर, formula TN बराबर AR N-1 होता है, तो यहाँ पे A का A4 बराबर AR3 हो जागा, पावर होगा न यार, N-1, और value 1 by 18 दिया हुआ था, first equation, second equation T7 का value AR6 और value 1 by minus 486 यह given था, तो यह आपका first equation और second equation हम बता दिए, अब यहाँ पे T7 by T4 value minus करेंगे, इसका value AR6 आ रहा था, और इसका AR3, A से A कट गया, तो R6 में से R3 जाएगा, तो R3 बचेगा, R3 यहाँ बच गया, तो यहाँ पे R3 बराबर एक कल्कुलेट कियें, तो 1 by minus 27 आ रहा था, कल्कुलेटर से आप कल्कुलेट कर लिजेगा, क्लियर, यार, 486 में 18 से भागा दे रहेंगी, तो minus 27 आ जाएगा, और 1 तो 1 वा आपका वाई से ही, अब RQ का बराबर, 1 by 3 का हम पावर 3 लिख सकते हैं, क्योंकि 3, 9, 9, 27, वही हो जाएगा, तो R का value हम लोग का निकल गया, R का value हम लोग का 1 by 3 निकल गया, अब putting the value of R in equation first, तो हम लोग R का value हम equation 1 में put कियें, तो A का value आ गया आपका 1 by 18, एक वाटा 18, अब A हम लोग का निकल गया, R निकल गया, तो हम लोग equation वाला देखें टर्म में हैं, तो 3 वाटा 2, 1 वाटा 2, 1 by 6, calculate करते चलें उससे तरीके से, जैसे इसके पहले वाला question में किये थे, अब उसके बाद T 10 का value हम लोग को निकालना है, तो AR 9, तो minus 3 by 2, और 1 by minus 3 का power 9, आप इस equation को अगर solve कीजेगा, इस equation को अगर आप solve कीजेगा, तो आपका 1 by 2 into 6, 5, 5, 1 आ जागा, जिसका value 1 by 1, 3, 1, 2, 2 आ जागा, clear, और आज तक हम दो practical problem number बचे 5 तक solve कीए, अगर आपको कहीं bounce कर रहा है, एक बार वीडियो playback करके बापस देखिए, clear, और उसके बाबजूद अगर doubt रह रहा है, अगर partner में है, तो आरिया commerce carrier को visit कर लिजे, तेलिग्राम प्विचे ले जाए, mind your own success, सारा exam pattern का आपको कोशन बताऊगा, ज़्यादा interesting वीडियो रहेगा, और ज़्यादा से ज़्यादा friend को share भी करें, support बहुत ज़्यादा जरूरी है, धाने बाद, bye.